भाई तो इसलिए सोच समझ के गाड़ी लिजीए बहुत समझ के और लाइट बोड़ी बन भाव उसके चार जो पिलर होते हैं एक उपर के जो पिलर है उपर के और चार पिलर यह मजबूत करा ताकि सपोर्ट अच्छा बना रहा है जता है कि भाई में गाड़ी ले ले में चल करेंगे दोस्तों हमाँ पार फिर से कॉमेंट्स आहिए मता कॉमेंट्स आती देती लेकिन मैं सेलेक्टेट कॉमेंट जो है चूस करता हूं जिसको मुझे लगता है कि भाई यह सही है इसका जवाब मुझे देना चाहिए ताकि आप लोगों को इसका नोले जो तो बाई चैनलों को सब्सक्राइब करके दरूब जाए ठीक है तब शूरू करता है हमारा जो कमेंट आया भाई का वह पूच रहा है रोहाई भाई सर में न्यू क्लासिक मतलब क्लासिक आप है लेने के सोच रहा हूँ पर डाउन पर्मेंट डेने के लिए मेरे पास पचास हजार है क्या मैं लूँ यह ना लूँ सर रिप्ला ज़रू करना जल्दी जो को अभी आप किलासिक लेने जाएंगे ना जैसे आप पे का तो यह मान के चलिए कि आपको सम्तिंग तीन लाग तीस हजा तीन लाग बीस है पचास हर के आसपत पड़ेगा और पचास हर की डाउन पेमेंट आप करना जा तो भाई इतना ज्यादा इंस्टॉल्मेंट मतलब इतना ज्यादा खिस्त भरना बहुत मुश्किल है आज के दमान में अगर आपके पार लाइन है तो आप हाट डालिएगा नहीं तो मेरी राह यह के बहतर यह कि ज्यादा पेमेंट आप जम्मा करें मतलब पचास हर की जग लोड नहीं रहेगा तो यह सब्सक्राइब नहीं रहेगा आपको ज्यादा इंस्ता लोड नहीं रहेगा कि क्योंकि पांच हेजा साड़ पांच हेजा रुपए ये मान लीजी छेजाजार रुपे भी हैं तो दोसो रुपए रोज कोई एक राउंड भी लगाएंगे दोसो रुपए रोज तो निकल जखते वैसे लाइन आपके पास है तो और लाइन नहीं है कोई लाइन नहीं है अगर लाइन पहले डूनिए और मैं तो यह कहूंगा अगर लाइन नहीं है तो इससे पहले आप गाड़ी लेने का ना सोचिए चूंकि दो कर लाइन पहले होना चाहिए और किसी के भरोसे कोई यूँ कहता है कि बाई में गाड़ी ले ले में चलवा दूँगा मेरी ये लाईने फलाना ये दिमका 25 बास है उसके बाई गाड़ी मत लीजिए घांगे और पाइट्नरी में भी गाड़ी मत लीजिए का कि बाई तो इंस्टॉल्मेंट जम्मा कर दें बहुत से ल पाइडनरी में ठीक है फिलाल जो आपने पूछा है कि बाई इंट्रोल्मेंट 50 जम्हा कर रहा है और इंट्रोल्मेंट कि क्ति का बनेगी और 50 जार में आपको लेना चाहिए नहीं लेना जी मैं तो बिल्कुल किलियर मना करूँगा इसीज को कि बाई पचास जार रुपे में आप लगाड़ी लेने जाएंगे तो कुछ मसलब नहीं होगा आपके काफी जाधा इंट्रोल्मेंट मननेगी काफी जाधा किस्त मनेगी अभ बाइब चालीस जमा करने के बाद उसकी किस्त बन रही है अट हजार प्लस आट हजार कुछ रुपए मुझे बदला रहा था मुझे याद नहीं लेकिन आट हजार रुपए तो 110% है उसकी आट हजार रुपए ठीक है उपर यह कुछ लेकिन अब 8000 रुपए मैं कुरावर के मार्केट का बात रहा हूँ, कुरावर मार्केट भी भुले क्या है, उसके बाद अभी इत्ती डाउन मार्केट है, डाउन हालात है, कि किस तो निकाल रहा होगा, मेरको ये समझ भी नहीं आ रहा, ठीके, असल में क्या होता है, कि अपन जमार करेंगे उसके बाद आपने किस्त बनवाई नहीं गाड़ी लिया बोड़ी आएगी सिफ हाफ उसके बाद आपको बोड़ी बनवाना पड़ेगी कम से कम 18-20,000 रुपर आपको बोड़ी में खरच करना पड़ेंगे अच्छी बोड़ी बनेगी और बोड़ी में भी उपर के जो पिलर है उपर के और चार पिलर यह मद्वूत करा ताकि सपोर्ट अच्छा बने रहा है बाकि चादर मादर इत्ती यह भी मत लगबाय करो ठीक है यह कहूंगा मैं आपसे उसके बाद 20,000 खरचा भी है यह ठीक है और इंट्रॉल्मेंट भी जादा बनेगी तो आप लोगों के सहरा रहे मैंने बता है आपको करको मुझे बताई कि मैं सही जरा रहाइं गलत कि रहां पाकि जो बहुत से लोग कहा है आजकर डूल ए को शी हूं को इसी भी चीज हो अपको एक लाका उपर गाट है तो मैं जा आयगरित उड़ाने चला गया यह सिफ्ट रूड़ा लाए है ना जब मैं अपांदर अधा जमा हुए 20 अधा जमा हुए जाके मोड़ा साइकल उड़ा लाया वाई उसकी इंस्टॉल्मेंट कितनी बनती है और क्या चार साल की फाइनेंस कर दो साब और इसने में आप इंस्टॉल्मेंट ही चला रहा है अभी तक फिरी नहीं हो इसाब गाड़ी मालो आठ अभी गाड़ी लेकर आएंगे आप पच्छा जमा करके माली यह आजार रुपे किस्त बनी यह साड़ा तास अजार रुपे किस्त बनी ठीक है चार साल के आपने बन्म वह लाएं तीन साल की बन वहांगे ना कम सब्सक्राइब नो अजार की किस्त बने गी है ना तीन साल की दौ साल में तो दस प्लेस हो जाओगा नक्योंस किस्त बन करहाएं यह माल लिजिक मरकेट में मेरां बहुत जयादा घुट आ लुक्त देनी है चार साल किस्त देना बहुत बड़ी बात है भाई मेरे मतारों आपको आप सोचो कि कि साला जाए तो मेरे यह आट अजार रुपए बचेंगे मेरे पास आएंगे जेम में काफी कुछ कर लूँगा यह सा कुछ भी नहीं हो पाएगा आट आजार रुपए किस समझ करें लीजिए बहुत समझ करम करें इंकम करना कि इन्सान को लेकिंग थोड़ा ता पैसा भाई रही है आप प्देजार करिए च्चा बढ़्ना हिए लाग लुप एक लाग भी सहर के आसपास बढ़ाईए ताकि इस इंस्ट्रॉल्मेंट कम बने और आपको गाड़ी सक्सेज हो जाए ठीक है मेरी यही दुआ है कि आप काम करें नाम करें और सक्सेज रहें ठीक है दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा क्या लगा मुझे कोमेंट करके बटाएं कि दरूर और वीडियो को लाइक कोमेंट करना लाइक करना ना भूलें ठीक है और चैनल करना सब्सक्राइब थैंक्यू समाइट वाचिंग दार्याल इन्फ व्लोग